नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा।
मैं हूं त्रिशला यादव और प्राइम टीवी में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज हम चर्चा कर रहे हैं एग्जिट पोल पे। 7 चरण के चुनाव संपन्न हो चुके हैं और अब बारी है एग्जिट पोल की। एग्जिट पोल भी बीती शाम सामने आ चुका है और ये एग्जिट पोल चौंकाने वाला है, क्योंकि इन एग्जिट पोल के अनुसार एक बार फिर बीजेपी आती नजर आ रही है तो वहीं सपा दूसरे पायदान पर नजर आ रही है।
उत्तर प्रदेश की राजनीति जिस तरह से इस बार एक अलग मोड़ ली है और लगातार सभी पार्टियां अपने अपने दावे और वादे करते हुए नजर आ रहे हैं कि मैं ही जीत रहा हूं, मैं ही जीत रहा हूं। भारतीय जनता पार्टी का यह भी कहना है कि इस बार की होली भगवा में होने वाली है। 2017 की तरह हम प्रचंड जीत दोहराएंगे। हालांकि एग्जिट पोल में भी यही देखने को सामने आ रहा है। अब देखना यह होगा कि किसके सर पर ताज सजेगा और किसकी होली इस बार रंगहीन होएगी।
बिल्कुल तृष्णा, जिस तरह से इस बार के आंकड़े सामने आ रहे हैं, 238 से लेके भारी मत यानी 276 के बीच सीटें जाती दिख रही है बीजेपी के पास। सपा 110 से 149 सीटें ले जाती हुई दिख रही है। लेकिन जिस तरह से इस बार मुद्दे हावी रहे हैं, जिस तरह से विपक्ष मजबूत विपक्ष बन के सपा उभरी है, कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा था कि बीजेपी को इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। लेकिन जो एग्जिट पोल सामने आए, हमारे संवाददाता ने ग्राउंड जीरो रिपोर्टिंग करके जो आंकड़े एकत्र किए हैं, उनके अनुसार ये पता चल रहा है कि भारी सीटें पिछली बार की तरह ही बीजेपी के खाते में जाती नजर आ रही है। लेकिन 10 मार्च को इस बात का खुलासा होगा कि क्या ये जो अनुमानित आंकड़े हैं वो सही साबित होंगे या फिर जिस तरह से 3 बार के राजस्थान के, बिहार के, पश्चिम बंगाल के एग्जिट पोल गलत साबित हुए, क्या उसी तरह इस बार भी कुछ अलग देखने को मिलेगा, एग्जिट पोल गलत साबित हो जाएगा?
जी बिल्कुल शिखा, ये बात तो बिल्कुल आपने सही कही। जिस तरह से पहले भी एग्जिट पोल गलत साबित हो चुका है, कई जगहों पर एग्जिट पोल के नतीजे गलत आए, खास करके बिहार में। बिहार में तो अलग ही तरह से देखा गया था एग्जिट पोल को। उस तरह देखना होगा कि उत्तर प्रदेश में क्या कुछ एग्जिट पोल के नतीजे होते हैं। हालांकि अगर शिखा बात किया जाए उत्तर प्रदेश की राजनीति के और मुद्दों के, तो उत्तर प्रदेश की इस बार की राजनीति मुद्दों पर आधारित रही और सातों चरणों में मुद्दे बदलते रहे हैं।
जी
इसलिए भी एग्जिट पोल को लेकर भी जो अलग अलग पार्टियां वो अपना अंदाजा लगा रही है। उनका यही कहना है कि मुद्दे जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश, यादव और जाटलैंड में थे वो उनको फायदा हुआ है, विपक्षी पार्टियों का कहना है। वही अगर जो सत्ताधारी पार्टी की बात किया जाए शिखा, तो सत्ताधारी पार्टी के अपने वादे और दावे हैं। सत्ताधारी पार्टी के ये और वादे दावे हैं कि उनके अपने मुद्दे हैं, वो अपने मुद्दों पे आएंगे। तो एग्जिट पोल इसीलिए मैटर करता है शिखा।
जी बिल्कुल जी। अगर पहले दूसरे चरण की बात करी जाए तो जिस तरह से जाटलैंड था, मुस्लिम बहुल क्षेत्र थे, यादव लैंड था, क्योंकि जिस तरह से सपा की राजनीति वाईएम फैक्टर पे देखने को मिलती है तो वाईएम फैक्टर कहीं ना कहीं सपा को प्रॉफिट जरूर दे सकता है। लेकिन चुनाव सिर्फ 3 नहीं 7 चरणों में था। 3 चरण में अगर सपा को प्रॉफिट होता नजर आ रहा है, सीटें मिलती नजर आ रही हैं, तो वहीं अगर बाकी चरणों की बात करी जाए तो वहां पे बीजेपी का कहीं ना कहीं दबदबा देखने को मिला है और इसी दबदबे को देखते हुए ये आंकड़े सामने आए हैं। और इसी पे आज जो एग्जिट पोल, अनुमानित एग्जिट पोल सामने आया, उसको लेके आज हम चर्चा करेंगे। और इसी कड़ी में हमारे साथ 3 मेहमान जुड़ चुके हैं। हमारे साथ मनीष शुक्ला जी वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर जुड़ चुके हैं, जयराम भार्गव जी सुभाषपा से जुड़े हैं सपा गठबंधन से, और शबनम पांडे जी भाजपा से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बहुत ही स्वागत है सभी तीनों मेहमानों का हमारे इस खास चर्चा में।
जी, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हमारे इस एग्जिट पोल के खास चर्चा में। मेरा पहला सवाल मनीष शुक्ला जी आपसे, जिस तरह से हर बार 2017 का एग्जिट पोल सही आया और अलग अलग जगहों से अलग अलग नतीजे, इस बार आपको क्या लगता है एग्जिट पोल सही होगा या खेला होगा?
देखिए, एग्जिट पोल अगर चाहे आप 2017 की बात करें या बंगाल चुनाव के बाद में 2019 की बात करें तो एग्जिट पोल हमेशा एग्जिट पोल में नहीं बदला और निश्चित रूप से ये एग्जिट पोल की विश्वसनीयता पर बड़ा सवाल है। आपने 2017 में देखा कि बीजेपी को कितनी सीटें दिखाई गई और एकदम से लैंडस्लाइड विक्ट्री हुई भाजपा की और भाजपा ने ऐतिहासिक एक माहौल बनाया, रचा। वहीं बंगाल में दिख रहा था कि बीजेपी फाइट में है, बीजेपी ने ममता बनर्जी की टीएमसी को कड़ी टक्कर दी है और वो सत्ता में आ सकती है। लेकिन जब एग्जिट पोल आए, जब सामने मतगणना हुई, रिजल्ट आया तो बिल्कुल रिजल्ट चौंकाने वाले थे। वहां पर ममता बनर्जी 211 सीटें लेकर आगे बढ़ी। तो यूपी में भी एग्जिट पोल और एग्जैक्ट जो रिजल्ट जो आने वाला है उसमें भारी अंतर हो सकता है।
जी
हालांकि ये नहीं कह रहे हैं कि किसी के खिलाफ लहर चली है या किसी के पक्ष में लहर चली, लेकिन हर चरण में जैसा आपने कहा एक अलग मिजाज रहा वोटर का। पश्चिम में अलग समस्याएं थी, वहां पर अलग मिजाज था वोटर का। तीसरे चरण से आते आते माहौल बदलने लगा और सातवें चरण में बिल्कुल मोदी मय माहौल हो गया। तो हर जगह एक अलग दिखने को मिला है माहौल और उसका असर निश्चित रूप से जब मतगणना होगी तो सामने आएगी। बीजेपी अपने आप में सत्ता में आने जा रही है या सपा कितना टक्कर दे रही है रिजल्ट ही बताएंगे। लेकिन एग्जिट पोल की बात करें तो एग्जिट पोल के हमेशा सवाल उठते रहे और इस बार भी जिस तरह से एक ऑन एंड एवरेज दिखा रहे हैं वो सवाल खड़ा कर रहा है।
जी
जी शबनम जी, मेरा सवाल आपसे है, जिस तरह से इस बार के एग्जिट पोल सामने आए, कहीं ना कहीं बताया जा रहा था कि बीजेपी को इस बार थोड़ा बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है, लेकिन अगर आंकड़े देखे जाएं तो बीजेपी अच्छे खासे सीटों से आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो क्या आपको इन एग्जिट पोल पे भरोसा है? जिस तरह से एग्जिट पोल के आंकड़े दिखाए जा रहे थे, विपक्ष लगातार हमलावर रहा है कि एग्जिट पोल दिखाना सही नहीं है, क्या लगता है एग्जिट पोल का असर होगा या नहीं? शबनम जी। तो आंकड़े लगातार सामने आ रहे हैं और ये आंकड़े बता रहे हैं कि बीजेपी कहीं ना कहीं बढ़त बना रही है, वहीं दूसरे नंबर पर सपा नजर आ रही है। हालांकि सपा ने इस बात का विरोध भी किया था, कई मीडिया चैनल्स पे इस बात के ऊपर रोक लगाने की मांग भी करी गई थी कि जो आंकड़े दिखाई दे रहे हैं वो मतदान पे कहीं ना कहीं प्रभाव डालेंगे और इस तरीके के आंकड़े दिखाना सही नहीं है, तो जिसके बाद रोक लग गई, लेकिन अब ये रोक हट चुकी है। लगातार आंकड़े सामने आ रहे हैं। अगर हम बात करें सभी आंकड़ों की तो अलग अलग कंपनियों द्वारा अलग अलग एग्जिट पोल्स द्वारा अलग अलग आंकड़े सामने आए हैं। अगर सी वोटर की बात करी जाए तो वहां पे बीजेपी 228 से 244 वोटों पे दिख रही है और अगर बात करी जाए बाकी जगह की तो बाकी जगह के आंकड़े भी कुछ ऐसे ही है, सभी जगह बीजेपी बढ़त में।
हेलो, हाँ, कॉल कट हो गया था।
जी बिल्कुल शिखा, जिस तरह से अलग अलग जो कंपनीज है, एजेंसीज है, उनके अलग अलग सामने आ रहे हैं रिपोर्ट और रिजल्ट सामने आ रहे हैं, एग्जिट पोल सामने आ रहा है, इसको देखकर यह भी अंदाजा लगाया जा रहा है कि कुछ डिफरेंस जरूर आएगा। और जिस तरह से लगातार विपक्षी पार्टी भी दावा कर रही है, अभी हाल ही में रामगोपाल यादव का जो एक बयान आया था कि वॉच्ड है जो भी एजेंसीज है एग्जिट पोल की, तो वो भी एक बड़ा सवाल खड़ा करती है। तो ऐसे में देखना यह होगा कि क्या कुछ एग्जिट पोल का सच सामने आता है, किस तरह से आंकड़े सामने आते हैं। हालांकि अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश की राजनीति एक बेहद ही अलग त्रिकोणीय वहां पे राजनीति में नजर आई है, एक लड़ाई नजर आई है। तो जिस हिसाब से लगातार पार्टियों का, विपक्षियों का और छोटे दलों भी जो है वो निशाना साध रहे एग्जिट पोल पर। हाल ही में ओपी राजभर ने भी अभी एग्जिट पोल पर निशाना साधते हुए कहा कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
जी
अभी जयंत चौधरी का भी शिखा एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि ये मानसिक रूप से प्रताड़ना है। तो ऐसे में देखना यह होगा कि क्या कुछ नतीजे सामने आते हैं 10 मार्च को।
जी सर।
शबनम पांडे जी हमारे साथ जुड़ चुकी है। शबनम पांडे जी, क्या कुछ कमाल भारतीय जनता पार्टी इस बार करेगी? क्या भगवा मय होएगा इस बार उत्तर प्रदेश?
देखिए, निश्चित तौर पे भगवान।
देखिए, निश्चित तौर पे भगवा में होगा। हम लोग लगातार शुरू से ही कहते आए हैं, हालांकि हमें 2 साल कम शासन करने को मिला कोरोना की वजह से, क्योंकि हम शासन तो हमने किया पर विकास कार्य में जो गति हमने डाली थी उस गति को हम चौगुना कर सकते थे, लेकिन 3 साल में भी हमने जो काम किया वो पिछले 10 साल की सरकारों ने इस रफ्तार से काम नहीं किया था।
जी
जनता बहुत ही हम पर विश्वास करती थी और हमारा एजेंडा सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास बहुत हद तक सफल रहा, क्योंकि हमने कभी भी ना धर्म देखी ना जाति देखी, अपने जन कल्याणकारी योजनाओं के सभी के दरवाजे तक पहुंचाया जो पात्र थे। और इसको देखकर कहीं ना कहीं हताश हुए पूरे विपक्षी पार्टियां। और आपने देखा कि जिस तरीके से विपक्षी पार्टियां लामबंद होकर हमसे लगातार 2014, 17, 19 में लड़ती रही, लेकिन हम फिर भी जनता के विश्वास पर खरे उतरे। और फिर इस बार 2022 में आप देखेंगे कि जो एग्जिट पोल जो आंकड़े बता रहा है उससे कहीं ज्यादा आंकड़े हमारे आएंगे और इसी को देखकर ये तरह तरह की बातें कर रहे हैं।
जी
अभी एग्जिट पोल को गलत बताएंगे, जब 10 मार्च को रिजल्ट आएगा, परिणाम आएगा, हमारी जीत देखेंगे, हमारे आंकड़े देखेंगे, तो ये फिर ईवीएम को गलत बताएंगे और फिर वो भी खत्म हो जाएगा, तो फिर हमारे जो विकास के आंकड़े हैं उसको गलत बताएंगे। नकारात्मक राजनीति करने की विपक्ष को आदत सी हो गई है, तरह तरह की बयानबाजी करते हैं। और जो हम प्रोग्रेसिव राजनीति कर रहे हैं, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश को हमने काफी अच्छी तरीके से आर्थिक तौर पे उत्तर प्रदेश में बढ़त बनाया। गरीब वंचितों शोषितों को हमने जाति और धर्म में ना बांटकर पूरी तरीके से उन्हें पात्र समझते हुए उन्हें योजनाओं से हमने लाभान्वित किया। और चाहे कोई भी क्षेत्र हो, उसमें अगर आर्थिक मदद देना है तो हमने डीबीटी के माध्यम से दिया, हमने कहीं भी बिचौलिए को नहीं आने दिया।
जी।
कोरोना काल में भी जो एक बहुत ही असाधारण समय था इस सदी का, उस पर भी हमने जिस तरीके से एक भी गरीब को भूखे नहीं सोने दिया और जिन गरीबों का रेड़ी पटरी वालों की जो आर्थिक कमजोरी आई उसको हमने 1000 रुपए प्रति माह देते हुए उनको उसमें सहायता प्रदान किया। हमारा पूरा संगठन से लेके सरकार कोरोना काल में जनता के साथ खड़ी रही। इतना जरूर कहती हूँ कि बहुत से परिवारों में मौतें हुई, हमें उनके प्रति संवेदना है, लेकिन हमने अब इतना अच्छा काम कर दिखाया कि जनता निश्चित तौर पे आज ग्लोबली टीवी के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से जुड़ी है, उसे पता है कि बड़े-बड़े शक्तिशाली देश इस कोरोना के समय में बहुत से अपने सिटीजन्स को, अपने नागरिकों को गवा चुकी है, वो हाथ पर हाथ धरे रह गए, कुछ नहीं कर पाए।
जी।
पर हमारे प्रदेश में एक भी जनता भूखी नहीं सोई और जो आर्थिक तौर पे कमजोर हुए उन्हें हमने मदद किया।
जी।
लेकिन विकास का कार्य कोरोना के समय भी चलता रहा और जिस तरीके से सरकार ने, उत्तर प्रदेश की सरकार और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक मानवीय तौर पे जनता के साथ जुड़ाव रखा, जनता के बीच में रहे, इससे जनता निश्चित तौर पे संतुष्ट पाती है।
जी।
और वो जब नापती है, तौलती है पुरानी सरकार से इस समय की सरकार से, तो उन्हें लाख गुना 10 गुना बड़ी दिखती है हमारी सरकार, क्योंकि एक ईमानदार छवि है हमारे मुख्यमंत्री जी का।
जी।
और मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके से माफियाओं को बाहर का रास्ता दिखाया, माफियाओं पे निष्पक्षता के साथ कार्रवाई की, वो भी काबिले तारीफ थी।
जी। जी।
विपक्ष लगातार माफियाओं का लिस्ट गिनाता रहा और जनता यही सोचती रही अगर लिस्ट था तो उस पर कार्रवाई क्यों नहीं की
जी
जी।
कि वो सत्ता पे, तो इससे विपक्ष की छवि और खराब हुई।
बिल्कुल बिल्कुल शबनम जी, ऐसे में एक जी बिल्कुल शबनम जी, आपने बिल्कुल कहा कि जिस तरह माफियाओं का लिस्ट गिनाया गया और भारतीय जनता पार्टी जो हमारी सत्ताधारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी, उसने माफियाओं पे सिकंजा कसा, बिल्कुल एक अहम मुद्दा है। और जब 2017 पर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर योगी आदित्यनाथ बैठे थे तो उनके एक ये अहम मुद्दे थे। लेकिन इन सबसे हट के अगर बात महिलाओं के मुद्दे की की जाए, जो 50% वोटर है, महिलाएं एक भारी मात्रा में सामने निकल करके आई है, महिलाओं के रोल को आप किस तरह से देखती हैं? अगर भारतीय जनता पार्टी की जीत होती है तो उसकी जीत में महिलाओं का कितना रोल आप देखती हैं, क्योंकि महिला एक अहम मुद्दा है।
देखिए, आपके टीवी के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से मैं पहले अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पे सभी महिलाओं को जो आपके दर्शक हैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ और हमेशा सोचती हूँ कि महिलाएं दिन प्रतिदिन सशक्त होती जाएं।
जी
और हमारी सरकार की भी मंशा यही रही, मिशन शक्ति के तहत महिलाओं को आर्थिक, सामाजिक और शैक्षिक तौर पे मजबूत करने के लिए लगातार सरकार लगी रही और तमाम क्षेत्र की महिलाओं को प्रोत्साहित करने के लिए, उनको उद्यमी बनाने के लिए, उनको स्वावलंबी बनाने के लिए, उनको सुरक्षित करने के लिए सरकार ने तमाम योजनाएं चलाई। और मैं आपको बताती हूँ, चुनाव के समय जब हम गांव में जाते थे तो महिलाएं कहती थी, बच्चियां कहती थी कि जब हम स्कूल कॉलेज से लौटते थे पहले तो हमें जो लड़के छेड़ते थे, हमारे साथ जो बदतमीजी हुआ करती थी, अगर हम प्रयास करते थे थाने में जाने का तो लड़के कहते थे चलो हम भी चलते हैं, थाना कुछ नहीं बिगाड़ेगा हमारा। पर उसके ठीक विपरीत लड़कियां कहने लगी कि भाजपा की सरकार में वो लड़कों को थाने का डर दिखाने पे वो डर जाते थे और उसके बाद दोबारा ऐसी कार्रवाई, ऐसी छेड़खानी नहीं करते थे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल शबनम जी, काम तो किया गया है और ये एग्जिट पोल के आंकड़े भी कहीं ना कहीं दिखाई रहे हैं।
हम
जयराम जी, मेरा सवाल आपसे, जिस तरह से एग्जिट पोल के आंकड़े सामने आ रहे हैं।
एक बात और कह देना चाहूंगी, एक बात और देखिए, हमारी जो हिंदू महिलाएं थी उनको तलाक होने पे एक कानून का अधिकार था, वो एफआईआर लिखा पाती थी, लेकिन मुस्लिम महिलाओं को यह अधिकार पुरानी सरकारों ने लेने नहीं दिया।
जी
सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद उसको पलट दिया गया था पार्लियामेंट में, लेकिन तीन तलाक कानून बनाकर हमने वो अधिकार उन महिलाओं को भी दिया।
जी
तो हमने सभी महिलाओं को एक समान अधिकार देने की कोशिश की और सशक्त करने की कोशिश की। इस पर भी महिलाएं हमारे साथ लगातार खड़ी रही और लगातार भविष्य में भी चुनाव होगा तो महिलाएं इस बात को याद रखते हुए हमारे साथ रहेंगी, क्योंकि उन्हें पता है कि वो स्वावलंबी, वो आर्थिक तौर पर मजबूत, वो शैक्षिक तौर पर मजबूत और सामाजिक तौर पे और राजनीतिक तौर पे मजबूत इसी शासनकाल में हो सकती है, क्योंकि हम कोरी कोरी लॉलीपॉप वाली राजनीति नहीं करते जो विपक्ष कर रहे थे,
जी बिल्कुल जी जी
तो क्या शबनम जी, आपने कहा आप लॉलीपॉप वाली राजनीति नहीं करती, तो जिस तरह से 2019 में प्रचंड जीत के बाद राजनीतिक विश्लेषक और देश के प्रधानमंत्री का यह कहना था कि 3 तलाक कानून के चलते जो मुस्लिम वोटर महिला मुस्लिम वोटर भारतीय जनता पार्टी के पास गई है, तो क्या इस बार आप एक पर्टिकुलर जाति का, एक धर्म का महिला वोट अपनी तरफ आता हुआ देख रही हैं?
क्योंकि विपक्ष केवल अपनी तिजोरी भरना चाहता है।
एग्जिट पोल के द्वारा आपको क्या लगता है महिला जो है उनका पर्टिकुलर वोट कितना गया है? मेरा सवाल आपसे यह है, महिला वोट पर्टिकुलर।
देखिए,
जी
निश्चित तौर पे चाहे किसी समुदाय की हो, मैं केवल मुस्लिम महिलाओं की बात नहीं करती, किसी भी समुदाय की महिला अगर उसके पास घर नहीं होता तो सबसे बड़ी चिंता उसे आवास की महिला को ही होती है, क्योंकि उसे अपने परिवार को धूप, छांव और सर्द गर्म बरसात सबसे बचाना होता है।
जी
अगर घर में लकड़ी जल गई होती है तो चूल्हा जलाना मुश्किल हो जाता है, वो खाना नहीं बना पाती, उन्हें गैस कनेक्शन की सुविधा दी।
बिल्कुल
घर में बिजली नहीं होती तो बच्चियां पढ़ नहीं पाती हैं, तो उसके लिए हमने बिजली की व्यवस्था किया। आर्थिक तौर पे कमजोर है तो उन्हें 5 लाख आयुष्मान भारत के तहत इलाज का हमने सुविधा दिया। जो बच्चियां जो शौचालय को जाया करती थी गांव में अंधेरे में, उनके साथ रेप हो जाया करता था और छेड़खानी, उनको शौचालय की सुविधा दी। देखिए, ये सुविधाएं शहरी लोगों को या जो लोग संपन्न है उनको कम लगता होगा, लेकिन एक बार आके सोच के देखिए कि अगर शौचालय ना हो तो हमारी दिनचर्या किस तरीके से हो जाएगी और शौचालय जाने में परिवार की बच्चे।
जी जी बिल्कुल शबनम जी, जो ये दो बड़े काम करे गए हैं, एक 3 तलाक और एक शौचालय, ये बड़े ही सराहनीय कदम है और हम आपके पास लौटेंगे। जी जयराम जी, मेरा सवाल आपसे, जिस तरह से एग्जिट पोल के आंकड़े सामने आए हैं दयाराम जी, तो क्या लगता है क्या ये बदल सकते हैं? जिस तरह से मजबूती से सपा उभरी है, तो इससे लग रहा है कि ये आंकड़े अभी भी बदल सकते हैं, या फिर जिस तरह से आपके पार्टी के नेताओं द्वारा, बड़े बड़े चेहरों द्वारा ये बात कही गई है कि इन पे भरोसा ना करें, तो क्या जनता को इन पे भरोसा नहीं करना चाहिए? आपको क्या लगता है?
शिखा जी, थोड़ी सी आवाज बढ़ाया जाए, आवाज मुझे कम आ रहा आपकी तरफ से।
जी दयाराम जी, मैं अपना क्वेश्चन दोहराना चाहूंगी।
दूसरी बात
जिस तरह से एग्जिट पोल के आंकड़े सामने आ रहे हैं, इसमें बीजेपी बढ़त करती हुई दिख रही है और वहीं सपा दूसरे नंबर पे जाती दिख रही है और लगातार एग्जिट पोल का विरोध भी करती रही है सपा, बड़े चेहरों द्वारा भी कहा गया है कि इन पे विश्वास ना किया जाए।
जी,
आपको क्या लगता है कि इन पे विश्वास करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? क्या दूसरे नंबर पे है सपा या फिर पहले नंबर पे आ सकती है?
देखिए, इस देश में गोदी मीडिया के द्वारा कुछ भी संभव है शिखा जी, कहीं से भी कोई गुंजाइश नहीं है। गोदी मीडिया कुछ भी कर सकती है, क्योंकि देश की जनता का पैसा भारतीय जनता पार्टी ने लूटने का काम कर दिया। चंद पूंजीपतियों का जो है अकाउंटों में डाल करके लोगों को इन्होंने निर्धन बना दिया, गरीब बना दिया। अभी शबनम पांडे जी कह रहे थे,
दयाराम जी, मैं यहाँ पे आपको रोकना चाहूंगी और ये कहना चाहूंगी कि आप पूरी मीडिया को इस तरह से नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि जो ये आंकड़े हैं ये जनता द्वारा बताए गए हैं, ये यहाँ पे एनालिसिस करके आए गए हैं।
मैंने गोदी मीडिया की बात करी, मैं शिखा जी, मैंने गोदी मीडिया की बात करी भाई, अगर आप उसमें आते तो मैं कह नहीं सकता।
जी जी, लेकिन आप सभी को नहीं बोल सकते, मैं यहाँ पे आपको करेक्ट करूंगी। जी
मैंने कहा मैं गोदी मीडिया की बात कर रहा हूं, मैं सभी को कहा कह रहा हूं, मैं तो गोदी मीडिया का आंकड़ा दिखा रहा हूं।
जी जी जी
यही गोदी मीडिया है, जब दिल्ली का चुनाव था तो क्या दिखाया था, यही गोदी मीडिया है, पश्चिमी बंगाल में क्या दिखाया था। तो इस तरह की जो है शरारतपूर्ण जो है, जो गोदी मीडिया है, जो दिखा रहा है, जो ट्रायल कर रहा है, हमारे देश का दुर्भाग्य है।
कि न्यायालय में जो ट्रायल चला करता था, आज वो ट्रायल जो है गोदी मीडिया चलाती है। उठा के देख लीजिए। हम इस बात को कहां मना कर रहे हैं? मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूं, जो गोदी मीडिया है मैं उसकी चर्चा कर रहा हूं।
जी। लेकिन ये अनुमानित आंकड़े हैं, ये तो कुछ भी हो सकता है, ये बदल भी सकते हैं और ये सत्य भी हो सकते हैं, लेकिन आंकड़ों पे आपको क्या लगता है, क्या भरोसा करना चाहिए?
दूसरी बात देखिए, मैं आपको बताता हूं।
जी
देखिए, हम जिन मुद्दों पे शिखा जी हम चुनाव में गए थे, हमने जाके जनता के बीच में ये जानने की कोशिश किया कि क्या जो हम जनता की चुनाव में जा रहे हैं, चुनाव कैसा रहेगा।
जी
तो इस बार उत्तर प्रदेश का चुनाव जो है सत्ता पक्ष से पार्टियां नहीं लड़ी है, जनता स्वयं लड़ी है।
जी
वजह बताता हूं, हम जनता के बीच में गए तो जनता ने कहा हम पिछली सरकार से भ्रष्टाचार से त्रस्त थे, इस सरकार ने भ्रष्टाचार का रिकॉर्ड तोड़ते हुए महंगाई चरम सीमा पर पहुंचाया। इसकी चर्चा कोई नहीं करता।
जी
पिछली सरकारों में हमें नौकरी मिल जाया करती थी परिश्रम से, इस सरकार में नौकरी है ही नहीं है, ये सरकार नौकरी बैन कर दी। अच्छा, हमने जब पूछा महंगाई,
दयाराम जी, मैं यहाँ पे एक सवाल आपसे करना चाहूंगी। सपा सुभाषपा जो गठबंधन है वो कितना कुछ कमाल दिखा पाएगी? और सुभाषपा का इससे पहले गठबंधन भारतीय जनता पार्टी के साथ भी था जब वो सत्ताधारी पार्टी थी, तो इस बार जब उसका गठबंधन सपा के साथ है तो क्या कुछ वो कमाल दिखा पाएगी? क्या कुछ जो ओपी राजभर है उन्होंने पहले ही दावे किए हैं कि मऊ में भारतीय जनता पार्टी अपने खाते नहीं खोल पाएगी, कितने खरे उतर पाएंगे वो अपने खाते, अपने इस वादे पर?
देखिए ये सच्चाई है, आदरणीय नेताजी जो भी बात कह रहे हैं सब समझ में आ रहा है।
जी
हमने आपको बताया कि हम सरकार बना रहे हैं भाई, आप देखिएगा ना, क्यों परेशान हो रहे हैं सब। आप देखिए, इस देश और प्रदेश में लोग महंगाई से त्रस्त है, बेरोजगारी से त्रस्त है।
जी
और अभी हमारी बहन शबनम पांडे ने कहा कि बहन बेटियों के साथ अत्याचार बलात्कार,
जी
जी
आप उठा के जो है एनसीआरबी का रिपोर्ट उठा के देख लो, ये गृह मंत्रालय से आता है, विपक्ष नहीं बनाता।
जी
कुपोषित में नंबर 1 उत्तर प्रदेश, भ्रष्टाचार में उत्तर प्रदेश नंबर 1, बलात्कार अपहरण की जगह अपराधों में उत्तर प्रदेश नंबर 1।
जी
पिछले साल के मुकाबले ये मैंने नहीं बनाया है शिखा जी, ये तो गृह मंत्रालय के एनसीआरबी की रिपोर्ट है।
जी।
और सबसे अच्छी बात इन्होंने क्या क्या किया देखिए, ये 5 सालों में इन्होंने क्या किया, इन्होंने झूठ को सच बनाने का काम किया, इन्होंने प्रदेश की जनता को गुमराह करने का काम किया, लॉलीपॉप देने का काम किया। जैसे हम लोग बचपन में छोटे छोटे जैसे थे, आज हमें वो ज्ञान है, हमारी माँ कहती थी गोदी में लेके, चंदा मामा आरे आवा पारे आवा, नदिया किनारे आवा, सोने के कटोरिया में दूध भात ले आवा। आप देखिए, ये सपना नहीं तो क्या है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी शिखा जी सपना दिखाती है और सपने को उतनी देर तक भुनाती है जब तक वो सपना उसका चलता है।
जी
जैसे उस सपने पे विपक्ष हावी होता है वो सपना छोड़ करके दूसरा सपना दिखाने का काम करता है।
माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा दयाराम जी, माफ कीजिएगा, आपने अभी बात की महिला अपराध की, महिला से जुड़े हुए जो अपराध सामने आ रहे हैं, आपको एक कृत्य याद होगा जब समाजवादी पार्टी सत्ताधारी पार्टी थी और मुख्यमंत्री आवास के 200 किलोमीटर पर एक महिला के साथ रेप हुआ था, तब मौजूदा मुख्यमंत्री अपने घर में सो रहे थे।
जैसे
इस पे आप क्या कुछ कहना चाहेंगे? आपको याद होगा ये कृत्य जब एक महिला के साथ हुआ था। शबनम पांडे जी, ये सवाल आपसे भी है, तो जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो उस वक्त
ना।
अरे सुनिए सुनिए शिखा जी, अरे शिखा जी,
200 किलोमीटर की, मात्र 200 किलोमीटर की दूरी पर महिला के साथ एक कृत्य हुआ था।
मैं इसको बता दूं, वो एक नाबालिग बच्ची की लाश मुख्यमंत्री आवास के कुछ ही दूरी पे फेंकी हुई थी और मुख्यमंत्री ने उसका संज्ञान नहीं लिया।
जी जी
हजरतगंज मुख्यमंत्री आवास से कुछ ही दूरी पे, वहां पे सपा के गुंडों ने पुलिस को अपने बोनट पे, गाड़ी के बोनट पे चढ़ाकर गाड़ी चला दी थी।
जी जी बिल्कुल। शबनम जी आपको रोकना चाहेंगे, यहाँ पे दयाराम जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
ये सारी चीज सरेआम हुआ।
जी दयाराम जी,
दयाराम जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
लेकिन दयाराम जी को मैं एक बात
सुनिए भाई,
जी शबनम जी आपको रोकना चाहेंगे यहाँ पे।
और कहना चाहती हूँ, जो ये
शबनम जी की आवाज बंद करो।
जी शबनम जी रुक जाइए, आपको सुनेंगे
बंद करो भाई, सबने सुने, ये
दयाराम जी आप बोले,
भाई।
बताइए उत्तर प्रदेश में,
दयाराम जी आप बताएं, अपना पक्ष रखें।
देखिए शिखा जी बताइए, सरकार उत्तर प्रदेश में विपक्ष चला रहा है, सपा चला रही है क्या?
क्यों आपके समय में अपराध नहीं हुए थे क्या दयाराम जी?
आप बताइए। नहीं, अब आप बताइए इनके समय जो अपराध आप नहीं तो आप मेरी शिखा
मौजूदा वक्त मौजूदा सरकार से भी सवाल किया जा रहा है, हमको ये बताइए कि
दयाराम जी बस एक,
जी पहले सुनो भाई, शिखा जी देखो, अब आप
सपा जवाब देने में क्यों कतराती है?
दयाराम जी एक सवाल, एक आखिरी सवाल और एक बात मैं कहना चाहूंगी और ये सभी पार्टियों के लिए हमारे सवाल है, उत्तर प्रदेश में सत्ताधारी पार्टी चाहे जो भी हो, महिलाओं की हालत जस की तस नजर आती है, महिलाओं की हालात में कोई सुधार नहीं नजर आते।
काहे प्रवक्ता बन रहे भाई, हमको बोलने तो दो।
बड़े बड़े स्टेज पे मुख्यमंत्री के साथ खड़े होकर अधिकारी भी ये कहते हुए नजर आते हैं कि वो महिला सुरक्षा के कार्य करेंगे, लेकिन जब बात महिला सुरक्षा की आती है तो कई बार सवालिया निशान हर सरकार में खड़े हुए हैं। तो हम पत्रकारों का ये सवाल है कि सबको, हर किसी को महिला के वोट चाहिए, 50% महिलाएं भागीदार हैं, लेकिन महिला सुरक्षा का सवाल हमेशा से बनता रहा है। कौन जवाब देगा दयाराम जी? बिल्कुल आप अपना जवाब दें अब।
देखिए इनकी सरकार में एक से एक इतिहास लिखे गए हैं।
जी
मैं महिला की बात करता हूं, क्या हाथरस की बेटी के साथ न्याय मिला? कम से कम उसको अंतिम संस्कार के लिए उसके माँ बाप का परमिशन तो सरकार दे देती, डीएम दे देता। डीएम ने स्वयं लखनऊ से अटैच होकर के काम किया। आप बताइए कहाँ का वाक्य है जिसके साथ घटना घटती है, पूरा परिवार पीड़ित है, उसका परिवार बर्बाद हो जाता है, अंतिम
देखिए जी के पास सपा कार्यकाल की बात करने का कोई भी इनके पास कोई भी टिप्पणी ये नहीं कर पाएंगे।
इनकी ही सरकार में चिन्मयानंद स्वामी का देख लीजिए काम, सेंगर वाला इतिहासों में दर्ज हो गया।
मैं बताती हूँ सपा के समय और भाजपा के समय क्या अंतर था।
इतिहासों में दर्ज हो गया सेंगर वाला काम। सेंगर के मामले में पूरी सरकार बचाती रही, विधायक को बचाती रही।
देखिए उन्हें
आज
मनीष जी, मैं आप लोगों को थोड़ी देर के लिए रोकना चाहूंगी।
समय मुझे मौका दीजिए।
मनीष जी, एक सवाल, अगर दोबारा योगी सरकार रिपीट करती है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती है, तो इतिहास में कितना बड़ा बदलाव देखते हैं आप?
जी देखिए, 30 सालों बाद ऐसा होगा कि कोई सरकार दोबारा रिपीट होगी। अगर ऐसा होता है, योगी सरकार का दोबारा आने का मतलब है आप लगातार 10 साल किसी सरकार को मैंडेट दे रहे हैं, और इसका मतलब यह है कि जनता जो कोरोना काल में जो बातें की जा रही थी कि इस तरह का हुआ और हैपनिंग हुई और बड़ी विपदा आई, तो उसको सरकार ने मैनेज करने का भी काम किया है।
जी जी
जो राशन का काम है, चाहे मुफ्त राशन हो या उज्ज्वला योजना हो, ये गरीबों के तक पहुंचा है और इसका असर कहीं ना कहीं दिखता है। और विपक्ष आरोप लगाता है, विपक्ष सड़कों पर आया, विपक्ष ने आंदोलन किया, भीड़ भी दिखी, लेकिन वो भीड़ कितना वोट में कन्वर्ट होती है ये अपने आप में एक बहुत बड़ा विषय होगा।
जी
क्योंकि आप देखिए 2017 के चुनाव में सपा को 44 सीटें उस समय मिली थी, जबकि जब 2019 का लोकसभा चुनाव था तो उसमें 46 केवल सीटें मिली।
जी।
और ये इतना बड़ा पहाड़, इतना बड़ा जो अंतर है, ये क्या 2 सालों में वो भरा जा सकता है? एकदम से जनता का माइंड वॉश किया जा सकता है? जबकि कोरोना काल बीच में हुआ, जनता को सड़कों पर आ जाना चाहिए, लेकिन घर घर जो दवाएं पहुंची, राशन पहुंची, उसका इफेक्ट एक दिखता है और वो आपको कल पता चल जाएगा, 10 तारीख को स्पष्ट हो जाएगा कि किसकी जीत हो रही है, किसकी हार हो रही है।
बिल्कुल जी। मनीष जी, जिस तरह से एक बार फिर जी हर बार चुनाव के बाद ईवीएम पे सवाल उठता है, इस बार एग्जिट पोल पे भी सवाल उठ रहा है, तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि एग्जिट पोल, हम सबसे अहम चीज ये है कि हम चाहेंगे कि आप विपक्ष को इस बात की जानकारी दें कि एग्जिट पोल बनते कैसे हैं, क्योंकि एग्जिट पोल पे सवाल उठ रहा है।
आरोप प्रत्यारोप जी देखिए, एग्जिट पोल की बात अगर करें तो भारत में ये कम से कम 35वां 36वां एग्जिट पोल होने जा रहा है। और आप अगर लास्ट के कुछ वर्ष देखें तो लगातार एग्जिट पोल फेल होने का कारण, मैं उसी पे आ रहा हूं, फेल होने का कारण ये रहा कि मार्केटिंग जो करने वाली कंपनियां थी वही बदल गई।
जी जी
जो नेल्सन थी, जो प्रोफेशनल कंपनियां जैसे नेल्सन है, मार्क है और CSDL जैसी कंपनियां थी जो बिल्कुल सटीक परिणाम देती थी।
जी जी
आप देखिए सी वोटर लगातार फेल हुआ है। इनका जो सैंपल जो होता है, आप किस तरह से सैंपलिंग कर रहे हैं, कितना बड़ा उसका दायरा है, कहां तक पहुंचे हैं। आप एक विधानसभा क्षेत्र में 2 लोगों से बात करके अगर नतीजा निकालना है तो निश्चित रूप से गलत है।
जी
आप ग्राउंड रिपोर्टर पर रिपोर्टर जो होते हैं, ग्राउंड रिपोर्ट जो करते हैं, जो हमारे चैनलों के, अखबारों के जो रिपोर्टर हैं, उनसे ज्यादा उनके पास जानकारी होती है और हम लोगों को ये ज्यादा पता होता है किसकी सरकार बनने जा रही है, किसकी सरकार नहीं बनने जा रही।
जी
आप चैनल में अपने रिपोर्टर से बात कीजिए, वो सीधे तौर पर बताएंगे कि ये मुद्दे थे, जनता इस चीज।
जी बिल्कुल, हमारे संवाददाता भी ग्राउंड रिपोर्टिंग करने गए हैं।
जी
जी मनीष जी, एक बड़ा सवाल ये भी है कि जिस तरह से हमारे संवाददाता जब जनता के बीच गए तो वहां पे कांटे की टक्कर देखने को मिली। आधी जनता कहीं ना कहीं सरकार को दोहराती नजर आई तो आधी जनता परिवर्तन चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं महंगाई का, बेरोजगारी का मुद्दा रहा है। तो वहीं जिस तरह से कोरोना काल में लोगों को राशन वितरण किया, वैक्सीन मुहैया कराई और जिस तरह से मोदी योगी लहर रही है पिछले कार्यकाल में, इसका भी असर देखने को मिला। तो आपको क्या लगता है, आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपको क्या लगता है इस बार जनता किसके फेवर में ज्यादा है?
देखिए, जैसा आपने कहा कि ग्राउंड रिपोर्ट जब आपने करवाई तो आपने देखा कि वहां महंगाई मुद्दा थे, बेरोजगारी मुद्दा थी, तो लगातार मुद्दे जो हैं वो हर चरण में बदलते रहे हैं, हर चरण में एक अलग मिजाज रहा।
जी
आप पश्चिम में चले जाएं, पहले और दूसरे चरण की बात करें तो किसान आंदोलन को लेकर बहुत बड़ा हाइप क्रिएट किया गया, लेकिन वहां पर जो बसपा है, बसपा ने त्रिकोणीय मुकाबला किया, वहां पर बड़ा करीबी मुकाबला रहा।
बिल्कुल।
वहां पर जाट वोट कितना टर्न होता है सपा को, ये अपने आप में देखने वाली बात होगी। अगर पहले दो चरणों में बसपा को जाट वोट मिलता है, उसके साथ मुस्लिम वोट मिलता है, तो अपने आप में नतीजे कुछ और होंगे,
जी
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 जो एग्जिट पोल दिखा रहा है उससे विपरीत होंगे। लेकिन अगर वहां पर बसपा लड़ती है और भाजपा के पास जाट वोट आता है तो वहां पर क्लीन स्वीप भाजपा करेगी, भाजपा को बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होगा, एक दो सीटें अंतर आ जाएंगी पिछली बार से, वो बात अलग की है, लेकिन बहुत नुकसान नहीं होगा।
जी
अब तीसरे चरण में आ जाए, तीसरा चरण तो पूरी यादव बैठ रही है, जो पिछली बार जो था, आप तीसरे चरण में देखें कि बीजेपी ने बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस किया और तीसरे चरण में ही इस बार जो है अखिलेश यादव की सभाओं में बहुत भीड़ हुई।
जी जी
हालांकि करहल में उन्होंने कहा था कि वो 10 मार्च के बाद जाएंगे और उनको पहले जाना पड़ा। नेताजी जो सपा के संरक्षक है, वहां पर उन्होंने जनसभा की। करहल वो क्षेत्र था जहां नेताजी की एक जमीनी एक भावना उनके साथ जुड़ी हुई है, लोग उनको बच्चा बच्चा वहां पर जानता है।
जी
वहां कभी उन्होंने किसी स्कूल में क्लास ली थी, बच्चों को पढ़ाया था, तो एक भावनाएं जैसे काशी में मोदी के साथ जुड़ी हुई है कि मोदी जब जाते हैं तो काशी में मैं हो जाते हैं।
जी
वहां पर कभी पप्पू की दुकान में गए, उन्होंने चाय पी, वहां पर पान खाया, तो एक कनेक्शन जो होता है, जो पहले आज के जो नेता है उस तरह से कनेक्ट नहीं कर पाते जनता से।
जी जी बिल्कुल।
जी जी
अगर साइलेंट वोटर्स की बात करी जाए मनीष जी, तो उनका कितना अहम योगदान है इस एग्जिट पोल को गलत साबित करने में?
जैसे योगी जी जो कोरोना काल में बाहर निकले। जी
क्योंकि देखा जा रहा है बसपा जो कि एक समय में बड़ी पार्टी रही है, हालांकि दो चुनावों में कहीं ना कहीं वो गायब नजर आई, 5 से सिर्फ मात्र 10 सीटें, ये कितना बड़ा मतलब एग्जिट पोल पे असर डालता है साइलेंट वोटर्स का?
देखिए, इसका मतलब ये जा रहा है, अगर हम एग्जिट पोल की ही बात कर लें, अगर बसपा को 5 से 10 सीटें दिखा रहे हैं तो इसका मतलब कम से कम बसपा 40 से 50 सीटों पर दूसरे विरोधियों को नुकसान पहुंचा रही है, जो एक समान वोट है।
बिल्कुल।
आप ये देखिए, 2019 का जो लोकसभा चुनाव था वो सपा और बसपा ने मिलकर लड़ा था, उसमें सपा को 46 सीटें आई थी अगर विधानसभा वाली बात करें, और बसपा को 65 सीटें आई थी।
जी
तो बसपा हमेशा आगे रही और साइलेंट हमेशा उसका वोटर जो है, जाटव वोटर जो है वो हमेशा साइलेंट होता है, कभी पर्दे के सामने नहीं आता है, इतना अग्रेसिव नहीं है कि अपनी बात खुलकर कहे, लेकिन जब वोट देने की बारी आती है तो मतदान केंद्रों तक जाता है। और आप पिछले 20 साल में देखें, बसपा का वोट बैंक जो है बहुत ज्यादा छितरा नहीं, एक बना हुआ है, कंसिस्टेंट वोट बैंक उसके साथ बना हुआ है।
जी
तो अगर ये वोट बैंक बसपा का इस बार भी वही ट्रेंड रहा जो पिछली बार रहा, तो निश्चित रूप से भले ही सीटें कम हो, लेकिन बसपा अपने विपक्षियों को नुकसान बहुत पहुंचाएगी।
बिल्कुल।
जी बिल्कुल।
शबनम जी, मेरा सवाल आपसे, इस बार किसान एक बड़ा मुद्दा रहा है, जिस तरह से एक बड़ा खेमा भारतीय जनता पार्टी से आंदोलन के बाद थोड़ा नाराज नजर आया, हालांकि बाद में उनको मनाया गया, वापस लिए गए कानून, लेकिन अभी भी किसान का एक खेमा, जो किसान नेता है राकेश टिकैत, उनके भी बयान सामने आए हैं, तो जो किसानों का मुद्दा है कितना असर डालेगा इस बार भारतीय जनता पार्टी पर?
देखिए, मैं समझती हूँ कि किसान हमारे देश के भविष्य हैं और वर्तमान हैं, दोनों ही, और किसान पे ही देश की आर्थिक नीति पूरी तरीके से आर्थिक तौर पे हमारा देश टिका हुआ है।
जी
और किसान को हमारी सरकार बहुत महत्व देती है। 3 कानून जो सरकार बना के लाई थी किसान के आर्थिक उत्थान के लिए लाई थी, लेकिन किसानों को अगर वो कानून हम नहीं समझा पाए या कहीं पे कोई गैप रह गई तो प्रधानमंत्री जी ने उस कानून को वापस लिया। लेकिन इसके साथ साथ इस बात को भी ध्यान देना होगा कि हमारी पहली ऐसी सरकार है जिसने किसान के सम्मान पे किसान सम्मान निधि रखा और हर उस गरीब किसान के घर 6,000 रुपए सालाना गए, जो कि लगातार मासिक गए, जो कि लगातार इस बात के लिए परेशान रहते थे कि वो बीज कहाँ से खरीद के लाएं और आर्थिक तौर हुआ करते थे।
जी।
तो हमारी सरकार ने इस पर भी मदद किया कि किसानों को 6,000 रुपए उनके खाते में डीबीटी के माध्यम से दिया।
लेकिन देखा जाए शबनम जी तो इस बार कहीं ना कहीं खाद और बीज की समस्या सबसे ज्यादा देखने को मिली है चुनाव से पहले किसानों को।
किसी भी नहीं, देखिए, किसान कहीं ना कहीं हमसे बहुत कनेक्टेड रहे और आप देखेंगे चाहे विपक्ष कितनी भी आवाज उठाए, कितने भी बरगलाने की कोशिश करे, पर जिस जनता के पास, जिन पात्रों के पास हमारी योजनाएं गई, जन कल्याणकारी योजनाएं गई, वो निश्चित तौर पे इस बात को तौलते हैं कि पिछली सरकार में भी ये सब कुछ उन्हें पहुंचाया जा सकता था, पर ये सब कुछ जनता में देने के बजाय नेताओं की तिजोरी में जाता था, एक परिवार विशेष की तिजोरियों में जाया करता था।
जी जी जी
बेरोजगारी 17% था जब हमने उत्तर प्रदेश की सरकार हमारे हाथों में आई, उस समय 17% था, आज बेरोजगारी 4% रह गया। ओडीओपी के तहत देखिए, ये विपक्ष को भले ही दिखता है पर विपक्ष सोचता है कि हम शायद झूठ बोलकर बरगला लेंगे।
जी
ओडीओपी के तहत देखिए 33,000 से ज्यादा ओडीओपी के प्रोडक्ट आज अमेज़न पे बिक रहा है। एमएसएमई में हमने बढ़ोतरी की, हमने सेल्फ हेल्प ग्रुप महिलाओं का बनाया 10 लाख और उसमें 10 करोड़ महिलाओं को जोड़ा, 10 करोड़ महिलाएं कहीं ना कहीं आर्थिक तौर पे स्वावलंबी बनी। तो ये जो इन्हें छोटी चीजें लगती है या ये बरगलाना चाहते हैं, पर हम जब मैं पूर्वांचल गई चुनाव के दौरान तो पूर्वांचल में जौनपुर गाजीपुर की तरफ लोग कहने लगे, हमने कहा कि इस बार राजभर तो चले गए उधर, क्या होगा?
जी
उन्होंने कहा, वो राजभर परिवारों से कहा हमने, तो उन्होंने कहा हम उनको नहीं देंगे। हमने कहा पिछली बार तो आपने दिया, बोले वो भारतीय जनता पार्टी में थे इसलिए दिया, पर अब इस बार हम उन्हें नहीं देंगे क्योंकि उन्होंने बीच रास्ते में हमें धोखा दिया।
जी
तो पूर्वांचल के राजभर परिवार लगातार उनसे परेशान है। आप देखेंगे कि जब जनता ने हमारे इस चुनाव को लड़ा और जनता को ये विश्वास हो गया है कि ये मुख्यमंत्री अपने परिवार की तिजोरी नहीं भरेंगे, ये जनता की तिजोरी भरेंगे।
जी जी शबनम जी, जी शबनम जी, आपने ओडीओपी की बात की।
और उनका ये विश्वास इतना अटूट रहा कि उन्होंने देखिए पिछले 3 चुनाव में हमें जीता और 2022 भी हम जीतेंगे और जो एग्जिट पोल में आंकड़े दे रहे हैं उससे कई ज्यादा अच्छे आंकड़े हमारे आएंगे।
शबनम जी, आपने ओडीओपी की बात अभी की, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात की। शबनम जी, जी शबनम जी, आपने
और इसकी वजह केवल यही है, चाहे महिलाओं पे अगर कहीं अत्याचार हुआ तो दोषियों को तुरंत सलाखों के पीछे किया गया, लेकिन उसके ठीक विपरीत सपा सरकार के समय देखिए प्रजापति पे लगातार बलात्कार के आरोप लगते रहे, लेकिन वो उस वक्त के मुख्यमंत्री अखिलेश जी के साथ मंच साझा करते रहे, उन पे कोई कार्रवाई नहीं हुई।
शबनम जी बिल्कुल हम इन मुद्दों पे आएंगे। शबनम जी ये अहम मुद्दे हैं। शबनम
हमारी सरकार आई तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश से उन्हें सलाखों के पीछे किया गया प्रजापति।
जी ये अहम मुद्दे हैं। आपने ओडीओपी की बात अभी की, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की, तो अगर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात करें शबनम जी, तो शबनम जी,
तो ये अंतर है उस सरकार और हमारी सरकार में। देखिए, हम ये नहीं कहते हैं कि हमने क्राइम जीरो किया, लेकिन क्राइम करने वालों पे हमने जिस तरीके से शिकंजा कसा और जो हमारी सशक्ति दिखी उसको जनता ने
जी शबनम जी, काम तो बहुत किए गए हैं, लेकिन यहाँ पे एक सवाल भी है।
शबनम जी,
सराहा है।
जी
और बुलडोजर से हमने उन अपराधों को खत्म किया है, अपराधियों के साथ साथ उन अपराधों को खत्म किया जो एक संगठित अपराध का रूप लेता चला जा रहा था उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश के विकास में लगातार अड़चन बनता चला जा रहा था।
शबनम जी,
तो उत्तर प्रदेश की जनता समझदार है, जागरूक है, और जब जनता की आशाएं और आकांक्षाएं सरकार पूरा करती है तो जनता भी पूरी दृढ़ता के साथ उस सरकार के साथ खड़ी होती है।
जी बिल्कुल बिल्कुल
जनता ने भाजपा की सरकार देखी, सपा की सरकार देखी और भाजपा की सरकार देखी, और इन तीनों सरकारों में उसने लगातार 3 चुनाव से भाजपा पे विश्वास किया और ये चौथा चुनाव थम्पिंग मेजोरिटी के साथ हम आ रहे हैं।
बिल्कुल
जी शबनम जी, दयाराम भार्गव जी कुछ कहना चाहते हैं इस पे।
चाहे ये ईवीएम पे दोष लगाए, एग्जिट पोल पे दोष लगाए, मीडिया पे दोष लगाए या किसी पे भी दोष लगाए, पर सच्चाई को मिटा नहीं सकता। सच्चाई हमेशा दृढ़ता के साथ पहाड़ जैसा खड़ा रहता है।
दयाराम भार्गव जी भी कुछ कहना चाहते हैं। दयाराम भार्गव जी, एक मेरा सवाल भी है आपसे, जिस तरह से ओपी राजभर के दावे और वादे हैं, एक जो तबका है राजभर वोट का वो उनकी तरफ जाएगा, तो किस तरह से इसको देखते हैं और कितना कुछ कमाल कर पाएगा, और जो विकास के मुद्दे हैं उस पर आप क्या कुछ कहेंगे? सपा सुभाषपा क्या कमाल करेगा?
अब बीच में शिखा जी आप बोलेंगे नहीं, मुझे कहने दीजिएगा।
बिल्कुल
पूरा समय 1 घंटा बैठा हूँ, 3 मिनट बोला हूँ।
जी।
अब सुनिए हमारी बात एक तरफ से। हमारी शबनम पांडे जी कह रहे हमने ये किया, हमने वो किया। एक सवाल इनसे पूछ लीजिए, 2 महीने से पेट्रोल डीजल का रेट स्थिर है, 10 तारीख के बाद बढ़ेगा नहीं? पहले ये सवाल इनसे ले लीजिए, मैं चुप हूँ। इनसे पूछिए क्या 10 तारीख के बाद बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा?
मैं इनसे जानना चाहती हूँ कि विश्व में जो पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े हैं उसके बारे में क्या आपने पढ़ा भी है या जानकारी भी रखा है? विश्व में कोरोना महामारी सदी की सबसे बड़ी महामारी, उसके बारे में विपक्ष ने पढ़ा भी है और जाना भी है, उस पर जवाब दे दें,
एक है, सुने, अरे सुनिए
सुनिए सब
फिर उसका जवाब दूंगी।
दयाराम भार्गव एक है, जी बिल्कुल पीएचडी की हुई है। हमें जवाब दीजिए अनपढ़ को कि क्या 10 तारीख के बाद पेट्रोल डीजल का रेट बढ़ेगा या स्थिर रहेगा, हाँ या ना, ये बताइए हमको।
आप परेशान नहीं होइए, जनता ने 10 तारीख के बाद हमें चुन के लाया है, तो हम जनता के पक्ष में सारा निर्णय लेंगे।
अरे हमारी बात सुनिए राष्ट्रवादियों, अरे राष्ट्र की बात करने वाले राष्ट्रवादियों, पहले हमको जवाब दीजिए।
आपको इसके लिए चिंता करने की ये नहीं है। आपने हम पे दारोमदार दिया है पेट्रोल डीजल के दाम का, और साथ साथ सारे विपक्ष इस बात को अच्छी तरह जानता है कि विपक्ष इस
नहीं मिला। अब सुनिए।
जी शबनम जी आपको रोकना चाहेंगे यहाँ, शबनम जी आपको यहाँ रोकना चाहेंगे।
बार उनकी जमानत जब्त होनी है।
जी दयाराम जी
अब बताइए, अब देखिए, उपलब्धियां भारतीय जनता पार्टी का बहुत गिनाते हैं। हाँ, विपक्ष है, विपक्ष कमियां गिनाता है, और अगर विपक्ष बीच में बोले क्यों जा रहे हैं बताइए।
बिल्कुल।
अब देखिए, हमने आपको बताया ना, बाबा बुलडोजर, विपक्ष में जितने क्रिमिनल हैं उन्हीं के यहाँ बुलडोजर चलेगा। धनंजय सिंह कौन है? 25,000 का इनामी, ये साधु महात्मा है। ब्रजेश सिंह कौन है? ब्रजभूषण कौन है? ये साधु महात्मा ये लोग हैं। विनय सिंह कौन है? गुड्डू सिंह कौन है? अब बताइए अजय सिंह कौन
आप सपा से पूछिए ना, इतने लिस्ट है उस समय वो क्यों खुले घूम रहे थे? सपा से पूछिए ना, हम तो कार्रवाई कर रहे हैं और आगे करते रहेंगे।
कि जहां कमजोरी पे नस पे रख दो ना, पेट में दर्द होता है। सुनिए शबनम जी, ये आपके कृत्यों को तो बता रहा हूं। अगर आपके लिए साधु महात्मा
नहीं, हम तो लगातार अपराधियों पे सिकंजा कस रहे हैं। हम तो कह रहे हैं अगर लिस्ट था तो दबाए बैठे क्यों थी सपा बसपा?
बाबा का बुलडोजर बहुत चलता है। देश के गृह राज्य मंत्री का बेटा किसानों पर गाड़ी चढ़ाता है, 9 लोगों की हत्या होती है, 4 महीने में बेल हो जाता है। देखते रहिए, वही इसी प्रदेश में खुशी
देखिए, संवैधानिक संस्थाओं पे उंगली उठाना आपके हक में होगा, हम उस पर उंगली नहीं उठाते हैं। आय से अधिक संपत्ति का आपके भी नेताजी थे, कैसे वो खारिज हो गया? तो ये प्रश्न तो जनता पूछती है।
जी।
नहीं चाहते विपक्ष को सुनना ही नहीं चाहते। भाई हमने जो कहा उसमें गलत क्या है? खुशी दुबे 4 रात की दुल्हन, उसको बेल क्यों नहीं 1.5 साल से जेल? अब 4 महीने में कैसे, क्या नाम है, गृह राज्य मंत्री का बेटे को जो 9 लोगों का हत्यारा है उसको बेल कैसे
भाई आपकी कोर्ट के मामले में क्या निर्णय ले सकते हैं ये तो मैं नहीं जानती।
जी जी दयाराम जी, ये मामला उच्च न्यायालय में अभी है।
कोर्ट निर्णय लेता, उसमें हम बीच में दखल नहीं कर सकते।
तो एक बात बताइए, वो गरीब जो है खुशी दुबे, जिसका बाप जो है पेंटर है, पता ही क्या काम करता है, गरीब रहेगा तो उसे बेल ही नहीं मिलेगा, माला माल रहेगा तो 4 महीने बेल मिल जाएगा। ये मेरा
मुझे लगता है हमारे साथी को ये नहीं पता खुशी दुबे का मामला कोर्ट में है, कोर्ट निर्णय लेगा, इसमें सरकार निर्णय नहीं लेगी, कोर्ट निर्णय लेगा।
जी बिल्कुल दयाराम जी, आपको बहुत समय दिया गया आपकी बात के लिए।
है शिखा जी।
अब हम सवाल करना चाहेंगे, 5 साल का कार्यकाल, दयाराम जी, दयाराम जी, हमने आपको वक्त दिया, अब कुछ सवाल हम भी पूछ लें।
कहा है आपने दिया, आपने कहा दिया शिखा जी? शिखा जी आपने बोलने कहा दिया, मैंने जब बोला तो शबनम जी बोलने शुरू हो गई।
जी
आप बताइए,
जी, अब जब आप सवाल करेंगे तो उसका जवाब तो वो देंगी, आप सवाल करना चाहते थे वो जवाब दे रही थी।
भाई आप मुझसे प्रश्न पूछेंगे तो नहीं बोलूंगी ना।
ठीक है, दो मिनट का समय जी दयाराम जी, अब 2 मिनट का समय ले लीजिए, अपनी पूरी बात रखिए, उसके बाद हम सवाल करेंगे, उसका भी जवाब दे दीजिएगा।
बोलते नहीं, ये जो बोल रही थी मैं तो नहीं बोला।
2 मिनट का समय आपके पास।
शिखा जी मुझे आवाज नहीं आ रही।
आप देखिए, गाजियाबाद में भ्रष्टाचार के इनके आरोप बड़े अच्छे होते हैं, इनके यहाँ जो भ्रष्टाचारी वो अच्छे हैं, कहा है ना भाजपा में दाग अच्छे लगते हैं।
जी
गाजियाबाद में शमशान घाट में एक की मौत होती है, उसकी लाश को श्रद्धा संस्कार करने लेके गाजियाबाद के मुरादनगर जाते हैं लोग। जिस गाजियाबाद के शमशान घाट में लाश को लेके जाते हैं, वो जो छत वहां डली थी वो भारतीय जनता पार्टी के नगर पालिका के चेयरमैन के द्वारा बनाया हुआ था। 6 महीना पहले छत डली थी, वो छत भरभरा के गिर जाती है, 26 लोगों को मौत हो जाता है, आज तक 26 लोगों को न्याय नहीं मिला। ये मैं बता रहा हूँ, ये फैक्ट है। दूसरी बात हम आपसे जानना चाहते हैं, लच्छेदार भाषण के बहुत तरीके हैं। महोबा के एसपी साहब 6 लाख रंगदारी मारते हुए इंद्रकांत त्रिपाठी थे, 6 लाख
भाई आपको लच्छेदार भाषण खराब लगते हैं, लेकिन गाली गलौज वाले आपके नेताजी भाषण देते हैं वो बड़े आपको अच्छे लगते हैं।
शबनम जी रुक जाइए, शबनम जी समय दीजिए, शबनम जी रुक जाइए। जी
इंद्रकांत त्रिपाठी लखनऊ से लेके एडीडीएम तक जो है करता रहा गुहार, किसी ने नहीं सुना, अंतोगत्ता उसकी हत्या हो जाती है।
जी
और महोबा का एसपी मणिलाल पाटीदार आज तक फरार है, आज तक फरार है।
जी
बाबा की पुलिस पकड़ नहीं पाई, बुलडोजर कहाँ है? उसमें बुलडोजर क्यों नहीं? यानी किसी का प्राण ले लिया जाता है इनकी सरकार में, उसमें बुलडोजर क्यों नहीं? मनीष गुप्ता का गोरखपुर में पुलिस की बाबा मार देती है, जान से हत्या कर देती है, उन पुलिस वालों के यहाँ क्यों नहीं बुलडोजर गया भाई? बुलडोजर बाबा, बुलडोजर क्यों नहीं चला? हम यही तो जानना चाह रहे हैं।
दयाराम जी,
इसी तरह विवेक तिवारी, सुनिए सुनिए, अरे सुन तो लीजिए भाई, सुन लीजिए।
जी
विवेक तिवारी लखनऊ में एप्पल मैनेजर, बाबा के पुलिस ने लखनऊ में सरेआम गोली मारा, उस पुलिस वाले के यहाँ बाबा का बुलडोजर क्यों नहीं गया भाई? वो कातिल क्रिमिनल नहीं रहा। तो मैं जो कहना चाह रहा हूं शिखा जी, ये जो तरीका है, कासगंज के थाने में बाथरूम में 2.5 फुट के नीचे 2.5 फुट का बाथरूम है, वहां आत्महत्या उसकी हो जाती है।
जी,
कमाल का इनका भ्रष्टाचार और क्या नाम है,
दयाराम जी, एक
दयाराम जी अब
गुणागणित देते हैं।
सवाल आपसे है।
2.5 फुट में उसकी हत्या हो जाती है बाथरूम में, आज तक न्याय नहीं मिला पीड़िता को।
आपका समय पूरा हो चुका है। दयाराम जी, जी दयाराम जी, हमने विपक्ष को पूरा मौका दिया, आपने अपराध गिनाए।
हमको तरीके की बात करते हैं।
दयाराम जी
दयाराम जी, अब आपके जो अपने क्षेत्र हैं, जैसा कि ओपी राजभर का एक बयान आया मऊ के विकास के लिए, दयाराम भार्गव जी आपसे सवाल ये है, मऊ के आसपास लगे और पूर्वांचल के कई क्षेत्रों का हम मुद्दे की बात करते हैं, बिल्कुल मुद्दे की बात करेंगे, आरोप प्रत्यारोप तो लगता रहेगा,
शिखा जी मुझे आवाज नहीं आ रही।
बिल्कुल
लेकिन मुद्दे की अगर बात किया जाए तो एक जो बहुत बड़ा मसला मऊ की जनता का रहा है, जो पानी में आर्सेनिक पाया जाता है, कई लोग उससे बीमार हो रहे हैं, कैंसर एक सबसे बड़ा मुद्दा है, तो ओपी राजभर जिन्होंने कहा है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी खाता भी नहीं खोल पाएगी, अगर गठबंधन की सरकार बनती है तो किस तरह से उन लोगों को निजात दिलाया जाएगा।
शिखा जी ऑडियो डिस्कनेक्ट हो गया मेरा।
जनता अहम है, जनता वोट दे के चुनती है और अपने विकास के लिए चुनती है। तो अगर सपा और सुभाषपा गठबंधन आती है तो उनके लिए क्या कुछ किया जाएगा? जो आर्सेनिक वाटर में जो आर्सेनिक पाए गए हैं उससे लोग बीमार हो रहे हैं, और इसके पहले भी जब दूसरी पार्टी के साथ ओपी राजभर जी थे तो उन्होंने इस मुद्दे को क्यों नहीं उठाया? और ये सबसे अहम मुद्दा, ये जनता का मुद्दा है, जनता के विकास का मुद्दा है।
कम शब्दों में जवाब दीजिए, हमारे पास समय की कमी है।
देखिए मैं बताता हूं, हमने कहा सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी समाजवादी की अगर सरकार बनेगी, आपने जो कहा हम
हेलो, मेरा फोन
जी
100% हल करने का काम करेंगे।
डिस्कनेक्ट हो गया था।
अगर आदरणीय नेताजी को मलाई खाना होता शिखा जी, तो भारतीय जनता पार्टी की चाटुकारिता करते और जूते पॉलिश करते वहीं बने रहते, लेकिन नहीं, हमारे नेता ने समाज की रक्षा करते हुए, अपने मुद्दों को उठाते हुए, गांव गरीब किसानों की नाराजगी को दूर करने के लिए विपक्ष में बैठने का काम किया।
जी जी
भारतीय जनता पार्टी, अरे हमारी सरकार तो बनवाइए ना। हमने कहा हमारे मुद्दे अगर हल नहीं होंगे तो वो सबक होगा उत्तर प्रदेश में आदरणीय नेताजी के द्वारा। मैं फिर कह रहा हूँ, बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, अगर मुद्दे हल नहीं होते तो बहुत बड़ी बात मैं बोल रहा हूँ, मुद्दे तो हल करना पड़ेगा, सरकार किसी की भी हो।
जी जी
जी
जी दयाराम जी, हमने सपा गठबंधन का इससे पहले भी कार्यकाल देखा है, इससे पहले भी हमने आपको मौका दिया है, सपा की सरकार को मौका दिया, तो उस वक्त भी तो अपराध होते थे। क्या उस वक्त जिस तरह से अभी आपने अपराधियों के नाम गिनाए, क्या उस वक्त अपराध नहीं होता था?
नहीं
कितना एक्शन लिया जाता था? हमेशा बीजेपी ये आरोप लगाती रहती है कि संरक्षण दिया जाता था आरोपियों को, उसके ऊपर क्या कहेंगे ये भी बता दीजिए।
नहीं, अगर उनकी सरकार में संरक्षण दिया जाता है तो भारतीय जनता पार्टी के सरकार में क्या लड्डू खवाया जा रहा है, आरती उतारा जा रहा है?
जी दागी तो दोनों ही पार्टियों में दागी चेहरों को टिकट दिया गया है, लेकिन आप अपनी सरकार का बात बताइए ना कि आपके सरकार में कितने आरोपियों के ऊपर एक्शन लिया गया।
नहीं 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 नहीं, सुनिए, अरे शिखा जी, शिखा जी, शिखा जी सुनिए ना भाई, सुनिए, सवाल का जो है जवाब ले लीजिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
हमने कहा ना क्रिमिनल कोई भी हो, बाबा का बुलडोजर अगर सामान चलता तो उसका हृदय से हम स्वागत करते, लेकिन यहाँ जाति देख के बुलडोजर चलता है भाई।
जी
जी मनीष
दलित हो, पिछड़ा हो, माइनॉरिटी हो, या इनके यहाँ जो क्या नाम है मिश्र तिवारी है उनके यहाँ चला जाएगा।
जी
ये कहाँ का खेल चल रहा है? वहीं अगर राजपूत समाज से कोई होगा उसके यहाँ बुलडोजर नहीं चलेगा। क्यों? ये जातिवाद आधारित नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में जातियों से लोग भरे पड़े हैं और विपक्ष में जाति की बात करते हैं, परिवारवाद की बात करते हैं। भारतीय जनता पार्टी सबको सिखा रही है। ये कहते थे कांग्रेस मुक्त, अरे भारतीय जनता पार्टी तो कांग्रेस मुक्त हो गई। जितने विपक्ष के क्रिमिनल नेता थे सब भारतीय जनता पार्टी में गंगा जल से नहला दिया गया।
क्यों सपा ने क्या जाति देखे बिना टिकट दिया है? दयाराम जी, क्या सपा ने जाति देखे बिना टिकट दिया है प्रत्याशियों को?
हमको ये बताइए, नहीं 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 नहीं, अरे सुनिए सुनिए सुनिए, तो सुनिए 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 शिखा जी सुनिए, विपक्ष के जितने क्रिमिनल थे वो सब भारतीय जनता पार्टी में आके गंगा जल से नहला के शुद्ध हो गए।
जी जी
दयाराम जी, अब्बास अंसारी को सपा सुभाषपा गठबंधन से टिकट मिला है ना?
हमको बताइए
एक बात बताइए, अभी जल्दी जब एक वीडियो वायरल हुई थी अब्बास अंसारी की, जब वो खुले मन से कहते हुए, बिल्कुल राजनीतिक पार्टियों की यहाँ पे कोई बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात प्रशासन की हो रही है, वो खुले मन से कहते हुए आए हैं कि 6 महीने तक कोई ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं होगी, हिसाब होगा।
जी।
किस तरह से देखते हैं आप इसको? अभी सरकार नहीं बनी, अभी बस गठबंधन हुआ, किस तरह से इसको देखते हैं आप, बताएं।
नहीं गलत, सुनिए शिखा जी, अभी मैंने आपको महोबा के मणिलाल पाटीदार की बात किया ना, इस तरह के जो अफसर है उसके ऊपर हमने बयान दिए हो।
जी
मैं कह रहा हूं ना, मानसिकता से ग्रसित होकर के जो प्रशासनिक हमला मुख्यमंत्री के आदेश से, सुनिए सुनिए भाई, अब सुनो तो सही भाई, सुनो सुनो गए नहीं, पहले सुन तो लीजिए,
जी, मणिलाल पाटीदार पे कार्रवाई चल रही है। जी जी
शिखा जी कितना सुनेंगे इनका, ये भ्रष्टाचार को ही बोलेंगे केवल, क्योंकि इन्हें आके
सवाल का जवाब ले जाइए। आप ये बताइए, क्या उत्तर प्रदेश में जाति देख के FIR दर्ज नहीं हो रहा है?
जी, हम आपके पास
भ्रष्टाचार करने का
आपने थाने चौकी और
लौटेंगे
इन्होंने
क्या
दयाराम जी,
मंसूबा बनाया
नाम है तहसीलों में जाने
हमारे साथ मनीष
था।
का काम किया?
शुक्ला भी जुड़े हुए हैं।
जिन गांव गरीब किसान मजदूरों पे बेगुनाह, अरे सुनिए भाई, आप सवाल पे सवाल दागे जा रहे हो, उत्तर तो ले लो,
दयाराम जी, आप 2 मिनट मौका दीजिए, हमारे साथ मनीष शुक्ला भी जुड़े हुए हैं जो वरिष्ठ पत्रकार हैं। मनीष जी, मेरा सवाल आपसे, इस बार मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री दोनों चुनावी मैदान में हैं, किस तरह से आप इसको देखते हैं और क्यों दोनों को चुनावी मैदान में आना पड़ा?
उत्तर तो ले लो।
मनीष शुक्ला जी।
देखिए, इस बार पहली बार ऐसा हो रहा है शायद मेरे उसमें कि दोनों ओर से चेहरे दिए गए हैं, भाजपा और सपा। भाजपा ने योगी जी का अपना चेहरा दिया और भाजपा बहुत लंबे समय बाद किसी चेहरे पर किसी राज्य में लड़ रही है, तो अपने आप में भाजपा की एक बहुत बड़ी प्रतिष्ठा थी। और योगी जी जो है उनका एक अलग ही कैंडिडेचर था। आपने देखा होगा अयोध्या में उन्होंने सांस्कृतिक राजधानी की बात की, उसके बाद में गोरखपुर अपने गृह जनपद से लड़े और वृंदावन की बातें हुई, मथुरा की बातें हुई। वहीं अखिलेश जी जो हैं उन्होंने भी अपना जो क्षेत्र करहल वहां पे पकड़ा और अपना जो वोट बैंक है, जो यादव मुस्लिम वोट बैंक है, उनको साधने की कोशिश की और वहां पर निश्चित रूप से अपने अपने क्षेत्र में इन दोनों को जो स्ट्रांग पॉइंट है वहीं पर आके इन्होंने बैटिंग की और दोनों ने काफी मजबूती से लड़ाई की। अब परिणाम क्या होता है ये देखने वाली बात होगी, किसका चेहरा और किसका कद जनता को ज्यादा भाया। 10 मार्च को ये स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन लड़ाई जो है दोनों ओर से भीड़ अवश्य दिखी है।
जी
जी।
जी, शबनम जी, इस बार रिजल्ट मोदी लहर या योगी फैक्टर, क्या देखती हैं आप?
जी बिल्कुल।
देखिए, इस बार हमने मोदी जी की लहर और योगी जी की लहर दोनों देखा और जनता को कहते सुना, मोदी जी हैं तो मुमकिन है और योगी जी हैं तो यकीन है। इस बात के नारे जनता भी लगाते हुए दिखी। जब हम जाते थे किसी भी मोहल्ले में तो बच्चे दौड़ दौड़ के ये बोलते हुए खेलते दिखते थे। तो कहीं ना कहीं घर परिवार में चर्चा होती होगी कि ये
लेकिन शबनम जी, एक बड़ा सवाल ये भी है कि जब बड़े चेहरे जनता के बीच आते हैं तो जनता उनके साथ फोटो लेने के लिए, उनकी एक झलक पाने के लिए भीड़ तो इकट्ठा हो जाती है, लेकिन क्या वो वोटों में कन्वर्ट होता है?
देखिए, सबसे पहली चीज, हमें पूरा विश्वास है कि हमारी जन कल्याणकारी योजनाओं ने जनता को राहत दी और जनता को पहली बार यकीन दिलाई है कि अगर राजनीतिक इच्छा शक्ति होती है सरकार की तो जनता के आशा और आकांक्षाओं को पूरा किया जाता है।
जी।
इससे पहले की सरकार या अब भी अगर आप सपा का पूरा कैंपेन देखेंगे तो लगातार उसमें गाली गलौज करना, लगातार अधिकारियों को पे गाली गलौज करना, पुलिस को
लेकिन शबनम जी, बीजेपी के मंच से भी कुछ ऐसी ही बातें सामने आई है, गर्मी चर्बी वाली ये जो बातें आई हैं वो बीजेपी के मंच से भी आई हैं।
नहीं, वो तो देखिए अपराधियों को लेके बोला गया और अपराधियों को लेकर
बुलडोजर को हमेशा उठाया गया है बीजेपी के मंच से।
देखिए, अपराधियों को लेकर लगातार
शबनम जी, इस तरह की बातें किसी पार्टी द्वारा भी की जाए, किसी के लिए भी की जाए, लेकिन जो बड़े राजनीतिक चेहरा होते हैं ना, वो पब्लिक के प्रेजेंटेटर होते हैं, तो इस तरह की बातें कोई भी बड़ा चेहरा अगर करता है तो जनता पे प्रभाव पड़ता है, चाहे वो बात किसी के लिए भी हो।
नहीं, देखिए बड़ा चेहरा का काम ही होता है कि भ्रष्टाचार को दूर करना प्रदेश से, और
जी
जी
इसीलिए जनता ने हमें चुना था और इस काम को करने में हमारी सरकार पूरी तरीके से सफल रहा। उन्हीं बड़े चेहरों ने ये बताया कि अपराधियों को संरक्षण देने वालों की गर्मी दूर होगी और निश्चित तौर पे जनता ने गर्मी दूर करने का काम भी किया।
जी बिल्कुल जी, ये तो 10 मार्च को पता चल जाएगा कि परिणाम क्या आता है और किसके पक्ष में आता है।
लेकिन उसके ठीक विपरीत मंच से पुलिस अधिकारी को ओ पुलिस करके संबोधित,
दयाराम जी, मेरा अंतिम सवाल आपसे। जी दयाराम जी, मेरा अंतिम सवाल आपसे, जिस तरह के जो ये आंकड़े सामने आ रहे हैं और ईवीएम की सुरक्षा करती सपा इस बार नजर आ रही है, ईवीएम पे भी सवाल उठता है, एग्जिट पोल पे भी इस बार सपा ने सवाल खड़ा कर दिया है, लेकिन जिस तरह का आपने काम किया है, जिस तरह से मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाई है और हर एक मुद्दे को उठाया है, क्या लगता है, क्या उम्मीद है इस बार की एग्जिट पोल को गलत साबित करते हुए सरकार बन सकती है सपा की?
ये इनको वोट देगा कौन? कौन वोट देगा इनको? अरे किसान परेशान, छात्र परेशान, युवा बेरोजगार परेशान, मध्यम वर्ग
परेशान तो विपक्ष के नेता हैं।
दयाराम जी, कम शब्दों में अपनी बात रखिए, हमारे पास समय की कमी है।
का व्यापारी परेशान, सब तो परेशान है। और दूसरी बात सुनिए, सुनो तो सही, सुन तो लो भाई, सुनते तो हो नहीं।
जी
अरे सुनिए भाई, हम जो कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में इस बार आपको वो बदलाव दिखेगा
जी बोलिए दयाराम जी।
जी
कि इनको समझ में आ जाएगा। ये हर बार कभी हिंदू मुसलमान, कभी हिंदुस्तान पाकिस्तान, कभी गाय गोबर, अगड़ा पिछड़ा, हिंदू मुसलमान जो लड़ाने की इनकी प्रवृत्ति है, इस बार उत्तर प्रदेश की जनता ने इससे इतर होकर के विकास के ऊपर,
दयाराम जी 10 तारीख अभी आ रहे हैं, आप देखिए।
जी
महंगाई के ऊपर, रोजगार के ऊपर, नौकरियों के ऊपर, शिक्षा के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, बहन माँ बहन बेटियां जो है अपनी सुरक्षा के ऊपर वोट किए
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। दया जी, आपको यहाँ रोकना चाहूंगी।
देखिए,
हैं।
दयाराम जी, मनीष जी, जी जी बिल्कुल।
सत्ता में रहते सपा ने इन सब
शबनम जी,
जी
मुद्दे का बंटाधार किया था।
आपको आपको रोकना चाहूंगी जी मनीष जी, जिस तरह से हम लोगों ने पूरी चर्चा की, इसका कंक्लूजन क्या निकलता नजर आ रहा है?
विपक्ष में रहने के बाद।
क्योंकि एग्जिट पोल पे सवाल उठ रहा है, हर बार ईवीएम पे सवाल उठता रहा है, इस बार ईवीएम की निगरानी करी जा रही है, तो ईवीएम पे तो इस बार सवाल उठना लाजमी नहीं है। लेकिन हाँ, बस्ती से एक ऐसी तस्वीर भी सामने आई थी जहाँ पे पर्चियां बिखरी भी पड़ी थी जो स्ट्रांग रूम में उसके पीछे। तो क्या लगता है इस बार भी कहीं ना कहीं जो निर्णायक नतीजा आएगा उसके बाद ये मुद्दे उठेंगे ईवीएम के?
देखिए, बिल्कुल उठेंगे, जो भी हारेगा वो कहेगा ईवीएम खराब थी, ईवीएम रुकी रही।
जी
ये मुद्दे इस बार ही नहीं, पिछली बार भी उठे थे। ईवीएम स्ट्रांग रूम की निगरानी के लिए कहा गया था, अपने अपने दलों के कार्यकर्ताओं को कहा गया था कि वहां पर आप जुटिए और देखते रहिए, कहीं कोई घपलेबाजी ना हो, प्रशासन कुछ गलत ना करे। तो इस तरह की बातें चुनाव में एक नरेशन सेट करने का काम होता है, अपनी अपनी तरफ से पार्टियां कहती हैं और वो माहौल बनाने का काम होता है।
बिल्कुल जी
माहौल जो है वो जनता देख चुकी है, आरोप प्रत्यारोप देख चुकी है। अब 10 मार्च का समय है, जनता ने वोट दे दिया है, बिल्कुल स्पष्ट है, सारी चीजें अब ईवीएम में कैद है और ईवीएम जो है पूरी ताकत से बाहर आएगी और 10 मार्च को दोपहर तक क्लियर हो जाएगा कि किसकी सरकार बन रही है, किसकी नहीं बन रही है।
बिल्कुल
एग्जिट पोल कितना एग्जिट पोल में बदलता है ये भी उस दिन साफ हो जाएगा। लेकिन एक बात यह है कि अंत में जनता की जीत होगी, क्योंकि जनता ने, आप पहले चरण से आखिरी चरण तक देखते रहिए, 60% के आसपास मतदान किया है, तो जनता जागरूक है और मतदान होने की जरूरत थी, लेकिन जनता जागरूक है और जनता घरों से निकली, तो निश्चित रूप से सारे मुद्दे उसके सामने होंगे और उन्हीं आधार पर उसने वोट किया होगा।
जी
अब एग्जिट पोल कितना एग्जैक्ट होता है ये तो 10 मार्च को ही पता चलेगा।
एक
जी
जी बिल्कुल
आखिरी सवाल आपसे मनीष जी, लगातार जिस तरह से एग्जिट पोल पर सवाल उठ रहे हैं, हालांकि कई बार एग्जिट पोल के नतीजे गलत भी साबित हुए हैं, लेकिन कई बार सही भी साबित हुए। 2017-2019 की अगर बात की जाए तो एग्जिट पोल सही भी साबित हुए हैं। तो जिस तरह से विपक्षी पार्टियां लगातार पत्रकारों पे हमलावर है, पत्रकारों के चरित्र पे सवालिया निशान खड़ा किया जा रहा है, उन्हें गोदी मीडिया और तमाम तरह की चीजों से बुलाया जा रहा है, तो किस तरह से देखते हैं ये एजेंसीज का आप पूरा मामला देखते हैं या फिर पत्रकारों का देखते हैं, क्योंकि कई बार एग्जिट पोल सही भी हुआ है। फाइनल कमेंट मैं इस पे आपका चाहूंगी।
देखिए, बात एग्जिट पोल की नहीं है, बात हो रही है यहां पर हमेशा विपक्ष जो होता है वो किस पर हावी होता है, वो सरकार पर हावी होता है, और पत्रकार क्या है वो विपक्ष की भी बात रखता है, सरकार की भी।
जी जी
लेकिन अगर आपने बात सरकार की रखी तो आपको गोदी मीडिया बोल जाएगा, अगर आप विपक्ष की बात रखेंगे तो आप कहे जाएंगे कि सपा के दलाल हो गए, अखिलेश यादव के दलाल हो गए।
बिल्कुल जी
तो ये नरेशन पत्रकारों के लिए खड़ा करने की एक हमेशा से एक राजनीतिक दल पत्रकारों को सीधा टारगेट बनाते हैं और बड़ा हल्का और आसान टारगेट बनाते हैं, लेकिन उनको ये नहीं नजर आता है, चाहे आप पत्रकारों को गाली दें या पत्रकारों की प्रशंसा करें, पत्रकार इन सबसे ऊपर उठकर अपनी बात, अपना विश्लेषण, अपनी पत्रकारिता, अपनी रिपोर्टर जनता के सामने लाता है।
जी बिल्कुल
और जब पत्रकार ना होता तो ये मुद्दे सामने ना आते जिन पर आप बहस कर रहे हैं।
बिल्कुल जी बिल्कुल
तो पत्रकार निश्चित रूप से सामने चीजें ला रहा है, तभी सामने आ रही है वो, और आपकी बात भी प्रमुखता से रखी जा रही है।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और चर्चा करने के लिए। हमारे साथ मनीष शुक्ला जी वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर जुड़े थे, शबनम पांडे जी बीजेपी से जुड़ी थी और वही दया राम भार्गव जी हमारे साथ सपा गठबंधन सुभाषपा से जुड़े थे। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। तो पत्रकारिता भी आसान नहीं है जिस तरह से आरोप लग रहे हैं, हालांकि हम सिर्फ अनुमानित आंकड़े दिखा रहे हैं। जो ये एग्जिट पोल सामने आ रहा है, हर चैनल का, हर एक कंपनी का अलग अलग आंकड़े हैं, लेकिन ये आंकड़े कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि बीजेपी आगे चल रही है, वो चाहे योगी मोदी का चेहरा देख के हो या फिर मुद्दों को देख के हो। वहीं अगर बात करी जाए पिछले चुनावों से इस चुनावों में, तो सपा ने बढ़त हासिल करी है, इस बात से कोई नकार नहीं सकता है।
अगर बात किया जाए हमारे रिपोर्टर्स की, तो लगातार प्राइम टीवी के जो रिपोर्टर है वो ग्राउंड जीरो पर मौजूद है और हम ग्राउंड जीरो और जो जनता की ओपिनियन है उसी के आधार पर आपको अपना पोल दिखा रहे हैं। और ये तो 10 मार्च को ही पता चलेगा कि किसके सर पर ताज चढ़ेगा।
जी बिल्कुल, प्राइम पब्लिक और सरकार की तरफ से भी जितने हमने आपको एपिसोड दिखाए, हमारे जितने भी संवाददाता रहे, उन्होंने जो ग्राउंड जीरो पे जाकर रिपोर्टिंग करी, सभी ने इस चीज को देखा है कि जो मुद्दे थे वो हर एक जिले, हर एक क्षेत्र के अलग अलग थे और उसके आधार पर ही इस बार वोटिंग हुई है। कहीं पे मतदान का बहिष्कार भी हुआ है विकास ना होने की वजह से, तो हर एक मुद्दा इस चुनाव में अहम रहा है और इसी को देखते हुए इस बार वोटिंग हुई है। और जो भी अब परिणाम सामने आएगा वो 10 मार्च को उसका खुलासा हो जाएगा। तब तक के लिए हर चुनावी अपडेट के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी।
क्या लग रहा है, क्या है चुनावी?
सरकार अपनी बखान कर रही है।
क्या माहौल है यहाँ पर?
यहाँ पे विभिन्न प्रकार की मेजोरिटियाँ होती है, सबका अपना अपना जो है मत है।
किस तरह से देखते हैं इस बार क्या माहौल है चुनाव?
इस बार माहौल बहुत ही बदला हुआ है।
क्या कहना, किसको वोट देंगे इस बार?
मैंने बोल दिया मैं भारतीय जनता पार्टी से हूं, तो मेरी वोट कहाँ जाएगी?
अब आपको बताना पड़ेगा कि विकास कितना हुआ है।
ना सिख देखा ना ईसाई देखा, उन्होंने सभी को 2.5 लाख रुपए दिए घर बनाने के लिए।
किसको वोट देना चाहेंगे?
क्या मोदी जी और योगी जी हैं, वो फुल स्टॉप होता, ना कि क्वेश्चन मार्क।
2022 में किसे चाहते हैं?
सर मैं किसी को नहीं चाहता हूँ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।